हेलो गाइस, तो ये वीडियो जो है डिमांडेड वीडियो है। आपने बोला कि blue print बता दो, तो मैंने दो चीज़ें इसमें डिस्कस करनी है कि आपको sample paper या blue print में से दोनों में से कैसे कंपेयर करना, आखिरकार समझना क्या है। अब क्या है, देखिए sample paper सभी सब्जेक्ट्स के तो आए नहीं है, है ना। तो आपको तैयारी कैसे करनी है कि sample paper के माध्यम से आप तैयारी करो, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं sample paper और जितने भी सब्जेक्ट के सैंपल पेपर्स आ चुके हैं तो मैंने उस, उन सब का वीडियोस डाल रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाला हुआ है और टेलीग्राम के चैनल पे तो आपको वीडियो और पीडीएफ दोनों मिल जाएगा, ठीक है। आई बटन पर भी वीडियो देख लोगे आप sample paper का। और जिन सब्जेक्ट का, जिन क्लास का, अभी 10th का तो अभी sample paper नहीं आया, तो जितने क्लास का और जिन सब्जेक्ट का sample paper नहीं आया है तो उनको आखिरकार अपन को कैसे पढ़ना है उन सब्जेक्ट का, तो ये चीज़ें मैं इस वीडियो में बहुत ही नीटली, बहुत ही क्लीन तरीके से आपको क्लियर करने वाला हूँ। पूरा डाउट इसमें क्लियर करूँगा। इसी के साथ साथ आपको कहीं झिझक नहीं रहेगी, कोई भी टेंशन नहीं रहेगी कि आपको sample paper से पढ़ना चाहिए कि blue print हमारे लिए काफ़ी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रद्युम्न, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल sardarji educational में। तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको blue print दिखाऊंगा, इसी के माध्यम से आपको मैं sample paper भी दिखाऊंगा और उसमें दोनों में जो भी डाउट होगा, जो भी क्वेश्चंस बनते हैं आपके मन में, सारे मैं क्लियर करूंगा इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं क्या है आज की अपडेट। सो गाइस सबसे पहले मैं आपको पूरा blue print समझाऊंगा, ठीक है, ऑल दी सब्जेक्ट का जल्दी जल्दी बहुत ही जल्द तरीके से, इसी के साथ साथ मैं आपको सीधे sample paper दिखा दूंगा। तो देखिए सबसे पहले हिंदी, हिंदी सब्जेक्ट का मैं दिखाता हूँ कि आपके सबसे पहले क्या पूछ रहा है कि पद्य खंड से आपको एक एक नंबर वाले 10 प्रश्न पूछेगा। अब आप जिन बच्चों ने हिंदी का sample paper देख नहीं देख रखा है तो वो तो जाके देख लें, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, मैंने sample paper डाल दिया। जिन बच्चों ने नहीं देखा तो, ए, सॉरी, जिन बच्चों ने देख रखा है तो उनको लगेगा कि सर आपने बोला था इतने सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे कि 10 नंबर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्यों है एक नंबर वाले। तो देखिए पद्य खंड से आपके 10 प्रश्न पूछेगा एक एक नंबर वाले, मतलब 10 नंबर इसमें से, ये 10 अंक इसमें से, 3 नंबर वाले, 2 नंबर वाले इसमें कट गए हैं। अब क्या आपके मन में एक और सवाल मैंने थंबनेल में भी लगाया है कि 2 नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे कि नहीं आएंगे, तो ये चीज़ भी बता देता हूँ। तो 2 नंबर वाले क्वेश्चन आपके आएंगे, थोड़ा सा जो होगा क्वेश्चन आपका बढ़ा दिया जाएगा और वही क्वेश्चन से आपको वही क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा और आपको वही चीज़ लिख के आ जाना है। 2 का 3 बता दिया गया है, थोड़ी सी क्वेश्चन बढ़ा दिया गया बस, और 2 नंबर वाले क्वेश्चन जरूर आएंगे। अब क्या है, डाउट क्या था कि क्या हम पिछले वर्ष के 20, 19, 18, 17 के 2 नंबर वाले क्वेश्चन पढ़े कि नहीं पढ़े, तो पढ़ो, 100% पढ़ो, क्योंकि उन्हीं में से क्वेश्चन बना के देगा और क्वेश्चन थोड़ी सा बढ़ा देगा बस, और पूरे आंसर जो होंगे वही रहेंगे। इसी के साथ साथ आप देखो फिर 4 नंबर वाले क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है, 3 क्वेश्चन पूछेगा 4 नंबर वाले, ठीक है, जो कि 12 अंक के होंगे। 34 नंबर आपके पद्य खंड से पूछ रहा है, ठीक है, पद्य खंड जो इंग्लिश में पोएट्री होता है, अब आगे देखिए, ठीक है, समझना, चौंतीस नंबर मतलब दस नंबर दस नंबर हो गए चार नंबर ये, सॉरी दस, बारह और बारह चौंतीस नंबर, ठीक है। फिर इसके बाद पदखंड, गद्यखंड और क्या है सहायक वचन, व्याकरण, सबसे, इन सबसे मिला करके दस दस, एक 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 नंबर के फिर से पूछेगा, मतलब बीस हो गया ऑब्जेक्टिव, ठीक है, बीस प्रश्न हो गया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, दस नंबर ये हो गया, तीन ये है ना, तो इकतीस नंबर यहाँ हो गया। इसके बाद मैंने उसमें क्या बताया था कि थर्टी परसेंट आएंगे, तो ये देखो थर्टी परसेंट का क्वेश्चन, तो दस नंबर इसमें भी आपको पदखंड, गद्यखंड, सहायक वचन सबसे मिला के देगा, मतलब पैंतीस नंबर का क्वेश्चन आपका इससे पूछेगा। अब मैं आपको sample paper भी दिखाऊंगा, ठीक है, sample paper भी देख लेना। सबसे पहले मैं आपको सभी blue print आपको समझा देता हूँ, ठीक है। फिर इसमें डायरेक्टली इसमें दिया हुआ है। अब देखो क्या कि sample paper में ये पूरी चीज़ कॉपी की गई है, sample paper में पूरी चीज़ कॉपी की गई है, यही चीज़ कॉपी करके तुम्हारा पेपर बना दिया गया है कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपके एक एक नंबर के जो होंगे थर्टी परसेंट आएंगे, मतलब थर्टी क्वेश्चन रहेंगे। विषय पर आधारित क्वेश्चन रहेंगे थर्टी क्वेश्चन, थर्टी प्रतिशत रहेंगे, मतलब तीन अंक वाले पचहत्तर से सौ शब्दों में। आपको sample paper भी दिखाऊंगा, चिंता मत करो, ठीक है। इसी के साथ साथ विश्लेषणात्मक चालीस प्रतिशत क्वेश्चन किसके रहेंगे, चार अंक वाले रहेंगे, एक सौ बीस से डेढ़ सौ शब्दों में आपको लिखना होगा। अब क्या है, यहां भी एक आपको आ, क्या बोले डिस्काउंट है, डिस्काउंट जैसे अथवा वाला आता था ना बेटा, अथवा लिख के आता था पहले, तुमने नाइन्थ में दिया होगा, इलेवेंथ में दिया होगा, अब अथवा मैटर नहीं है। अब क्या कि विषय पर आधारित एवं विश्लेषणात्मक प्रश्नों में विकल्प इस प्रकार होंगे, मतलब जो विषय पर आधारित होंगे तो पांच प्रश्नों में से तीन प्रश्न करना होगा, मतलब अथवा से मैटर नहीं है। जैसे इंग्लिश में आता था आपके सिक्स सेवन एट में, उसी प्रकार आपसे इसमें पूछेगा बोर्ड एग्जाम में, तो अथवा से मतलब नहीं है, अथवा की तरह ही है, पांच में से तीन करोगे, छह में से चार क्वेश्चन आपको करना होगा, ठीक है। इसी के माध्यम से आपको sample paper दिखाएगा। इसके बाद मैं अगला दिखा देता हूँ sample paper, Hindi, हिंदी जनरल वाले, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों की हिंदी है, इसी में इसी प्रकार से है, दस प्रतिशत दस अंक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, चार प्रश्न आपके मतलब दस बारह वही चौंतीस नंबर आपके पद खंड व्याकरण से आएंगे। पेपर ये क्वेश्चन आप पढ़ लो, नहीं पढ़ रहे हो तो समझ लो, केवल पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे दे चुका हूं पहले भी, ठीक है, तो वहां से देख लेना। मैंने वीडियो जरूर नहीं बताया था लेकिन पीडीएफ मैंने प्रोवाइड कर दिया था जैसे ही आपका पीडीएफ आया था। इसी के साथ साथ उसी the same rule में है तो इकतीस नंबर आपको इसमें मिलेगा पद खंड और व्याकरण में, ठीक है। उसी प्रकार से दस प्रश्न आपके एक अंक वाले होंगे, तीन प्रश्न तीन अंक वाले, तीन प्रश्न चार अंक वाले, इसी प्रकार से इसमें भी है, ठीक है। सेम चीज फॉलो की गई है। तो ये चीज मैं समझाने के लिए ज़्यादा जरूरी नहीं समझता क्योंकि मैंने पहले समझा दिया। अगले अगले क्वेश्चन में देखते हैं, अगले सब्जेक्ट में देखते हैं। इंग्लिश बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, बहुत ही डिफिकल्ट माना जाता है इसे, ठीक है। तीन घंटे का आपका पेपर रहेगा, इसमें से दस नंबर इसमें भी क्वेश्चन पूछेगा आपसे, एक एक नंबर वाले दस टू क्वेश्चन पूछेगा, इकतीस नंबर का ये रहेगा, तीन नंबर वाले इसमें और तीन नंबर वाले तीन क्वेश्चन, चार नंबर वाले तीन क्वेश्चन, ठीक है। अब इसमें क्या क्या हो सकता है कि आपसे लेसन एक दो तीन चार पाँच से आपसे क्वेश्चन पूछेगा। स्पेशल इंग्लिश की बात कर रहा हूं मैं, मतलब इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों की। ऑब्जेक्टिव टाइप में क्या पूछ लेगा, फोनोलॉजी पूछ लेगा, ग्रामर से पूछ लेगा, ठीक है। Question from text book and work book. अब कुछ क्वेश्चन क्या हो जाएंगे, क्वेश्चन क्या बनेगा, टेक्स्ट बुक से बनेंगे और वर्क बुक से, ठीक है। यही क्वेश्चन बनेंगे, एक नंबर वाला भी बन जाएगा, तीन नंबर वाला भी बन जाएगा और चार नंबर वाला भी बन जाएगा स्पेशल इंग्लिश का। फिर इसके बाद सब्जेक्टिव में तुमसे पूछेगा कि पोएम का एक्सट्रैक्ट पूछेगा, पोएम दे देगा, ठीक है, पोएम कुछ दे देगा, उसमें से एक्सट्रैक्ट भी पूछ लेगा, जैसे क्वेश्चन बना लिया पोएम से, ठीक है, वो चीज़ें जो पहले ही आती थी वही चीज़ें। फिर एनालिटिक्स वाले, एनालिटिकल वाले पूछेगा, विश्लेषण टाइप के, paragraph writing, notice, diary entry, formal informal दोनों, लेटर, अनसीन पैसेज, स्टैंजा, ठीक है, पोएट्री से ये चीज पूछ लेगा जो कि पहले भी पूछा करता था। अब अगली कड़ी में यूनिट टू से तुमसे क्या पूछ लेगा कि मार्क एक से वही सेम चीज रहेगी, सेम चीज फॉलो कर रहा है एग्जाम पैटर्न, तो लेसन आठ नौ दस नौ ग्यारह बारह से, दस नहीं पूछ रहा, दस कट गया था, उसमें से आपसे ऑब्जेक्टिव का एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस से भी क्वेश्चन पूछेगा, प्रेपोजिशन क्लॉज से क्वेश्चन पूछेगा, सब्जेक्टिव टाइम में क्या पूछेगा, प्रोज एक्सट्रैक्ट्स, प्रोज एक्सट्रैक्ट्स आएंगे, प्रोज वाले एक्सट्रैक्ट्स आएंगे, उनसे पूछ लेगा, सीन पैसेज जो आपको पैसेज पहले से देखा, मतलब आपके लेसन से ही, चैप्टर से ही क्वेश्चन आंसर उनमें से बनेंगे। एनालिटिकल वाले में से पैराग्राफ राइटिंग, ऐसे राइटिंग, ऐसे पूछेगा। अब देखो ये क्या होगा ना, चार नंबर का आपका ऐसे आएगा बेटा, हाँ बिल्कुल ऐसे चार नंबर का आपका आएगा, तीन क्वेश्चन रहेगा उसमें से, ऐसे लेटर राइटिंग, फॉर्मल इनफॉर्मल, ये सब चीजें हो जाएंगी इसमें से। इकतीस नंबर का ये हो जाएगा। यूनिट थर्ड में इसी प्रकार से है कि लेसन थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, इसमें से इन, इन सबको मिला करके, ठीक है। अब क्या करेगा, एक नंबर वाले दस क्वेश्चन, तीन नंबर वाले चार क्वेश्चन, चार नंबर वाले चार क्वेश्चन, इन्हीं में से पूछेगा आपसे। थर्टी एट नंबर का आपका इसमें से पूछ लेगा। फिर इसके बाद इसमें से ये जो क्वेश्चन है, मतलब इनको मिला करके लेसन नाइनटीन ऑब्जेक्टिव टेंस भी पूछेगा, ठीक है, यूज ऑफ एंटिसिपेटरी इट का यूज पूछ लेगा, क्वेश्चन आंसर पूछ लेगा, चैप्टर्स बेस्ड एनालिटिकल क्वेश्चन पूछेगा, चैप्टर से संबंधित क्वेश्चन पूछेगा जो कि डिस्क्रिप्टिव टाइप के हो गए, तीन से चार नंबर वाले क्वेश्चन। अब इसे बताने की तो जरूरत नहीं है, मैंने blue print type, blue print पूरा समझा दिया, ये कहलाता है पूरा स्ट्रक्चर, तो मैंने इसे बता दिया है कि तुमसे एक एक नंबर वाले पूछेगा थर्टी परसेंट, फिर तीन नंबर वाले पूछेगा थर्टी परसेंट, सत्तर से पचहत्तर से सौ सौ में वही चीज़ है, सेम चीज़ फॉलो है, ठीक है। मैं sample paper भी दिखाता हूँ, डोंट वरी। फिर इसके बाद जनरल इंग्लिश वाले बच्चे आ जाए तो जनरल इंग्लिश वाले बच्चे देख ले, एक दो तीन चार क्वेश्चन से, इन क्वेश्चन से, इन लेसन से आपको पूछ लेगा।
दस क्वेश्चन पूछेगा एक नंबर वाले, तीन क्वेश्चन तीन नंबर वाले, तीन क्वेश्चन चार नंबर वाले, कुल मिला के इकतीस नंबर आपसे पूछेगा। इतने क्वेश्चन, इतने लेसन में ये डिटरमाइनर प्रपोजिशन मिला के, क्वेश्चन आंसर सब्जेक्टिव टाइप के और अनसीन पैसेज को मिला के, इन चीज़ों को मिला करके चौ इकतीस नंबर। फिर इसके बाद लेसन सेवन में सेवन एट नाइन छोड़ के टेन इलेवन इनको इन लेसन से हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव टेंस हो जाएगा, ऑक्सिलरी वर्ब हो जाएगी, आर्टिकल हो जाएगा, वॉइस हो जाएगा, इन क्वेश्चन से मिला के। और ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन तो रहेगा ही कि पैराग्राफ राइटिंग, रिपोर्ट राइटिंग रहेगा। Lesson seven, lesson seven eight nine eleven formal informal letter पूछेगा इनमें से, ठीक है, इनमें से फॉर्मल इनफॉर्मल लेटर पूछेगा। अब वही पैटर्न के माध्यम से एक वाले दस ठो, तीन वाले तीन ठो, चार वाले तीन ठो, कुल मिला के इकतीस मार्क्स का। फिर इसके बाद आप लेसन थर्टीन देख लें, लेसन ट्वेल्व बारह, बारह lesson, value of man thirteen fifteen sixteen, ठीक है, इनमें से भी क्वेश्चन उसी प्रकार से सेम पैटर्न में आपसे पूछ रहा है, ठीक है। अब क्या आपको लगेगा थोड़ी सा बोरिंग लग रहा होगा, तो थोड़ी सा झेल लो यार, मैं sample paper भी दिखाई देता हूँ तुम्हें, हिंदी का दिखाऊंगा, फिजिक्स का दिखाऊंगा, केमिस्ट्री का दिखाऊंगा, सबका दिखाऊंगा, ठीक है, डोंट वरी। इसके बाद वही पैटर्न है। अब इंग्लिश में ज़्यादा ज़रूरी होता है कि ईमेल राइटिंग भी आएगी, देख लेना, ईमेल राइटिंग भी आएगी, स्पीच एंड आर्टिकल भी आएगा, क्वेश्चन आंसर तो आएगा ही आएगा। क्लियर। अब ये नोट क्या डाल के all the question objective, subjective and analytical will be asked from text book as well as from the work book. Text और वर्क दोनों बुक से पूछे जाएंगे। उसी प्रकार से सेम आपसे संस्कृत विशिष्ट, जिन बच्चों का संस्कृत विशिष्ट है उसका संस्कृत विशिष्ट पूछ ले लेगा, संधि संधि समास प्रत्यय उपसर्ग अव्यय पाठगत धातु रूप पाठगत शब्द रूप रिक्त स्थान युग सही जोड़ी विलोम पर्याय, ये सब क्वेश्चन पूछ लेगा। एक में से सीधे थर्टी क्वेश्चन एक एक नंबर वाले, इसमें डायरेक्ट हो गया thirty question, thirty question direct इसमें से पूछ लेगा। दूसरे में विश्लेषणात्मक क्वेश्चन पूछेगा पाठगत से, पाठ से संबंधित, उसमें भी दस क्वेश्चन, दस प्रश्न पूछेगा तीन नंबर वाले, ठीक है। फिर तीस अंक जो हो गए, तीस अंक इसमें होगा, पंद्रह प्रश्नों में से दस प्रश्नों को हल करना होगा। अब इसमें क्या होगा, पंद्रह प्रश्नों में से आपको ती-, दस प्रश्नों को हल करना होगा। इसी में से चार अंक वाले दस क्वेश्चन पूछेगा जो कि चालीस अंक हो गए, और उसमें से पंद्रह में से दस अंक इसमें भी करने होंगे। अब ये क्या हो सकता है, निबंध, लेखन, श्लोक, व्याकरण, धातु रूप, व्याकरण, शब्द रूप, अनुप्रयोग, प्रश्न, वैदिक साहित्य, सब कुछ ये चीजें मिला के। तो मैं पीडीएफ में टेलीग्राम पे पहले दे चुका हूँ, जिनको नहीं मिली जाकर डाउनलोड कर लो, ठीक है। फिर संस्कृत सामान्य का उसी प्रकार से पढ़ लेना है, क्या चीज़ें हैं इसमें। मैं एक्चुअल क्वेश्चन पे, एक्चुअल सब्जेक्ट पे आता हूँ, जिनका उर्दू है उर्दू भी देख ले, मेरे उर्दू तो मेरे पल्ले नहीं पड़ते, मैं सही बताऊँ, मराठी भी मेरे समझ में नहीं आती, जिनको आती है वो देख सकते हैं, टेलीग्राम पे मैं पीडीएफ दे दिया हूँ। फिजिक्स का देख लेते हैं बेटू, फिजिक्स का देख लो बाबू कि एक नंबर वाले सात प्रश्न पूछेगा, तीन नंबर वाले दो प्रश्न पूछेगा, चार नंबर वाले दो प्रश्न पूछेगा, कुल मिलाकर के सात छः आठ इक्कीस अंक आपसे पूछेगा। कब, किसमें किसमें से, एक दो तीन, आ, एक दो तीन चार लेसन से, ठीक है, चार लेसन से तुम्हारा इक्कीस नंबर का क्वेश्चन पूछेगा।
इसके बाद तुम्हें छः सात आठ और दस नंबर दस लेसन से एक तीन चार ऐसे क्वेश्चन पूछेगा, इतने अंक के रहेंगे, ए सॉरी इतने क्वेश्चन इतने अंक के रहेंगे। अब ये मिलके बनेंगे इक्कीस नंबर का, इसमें से भी पूछ लेगा। मैं तुम्हें पीडीएफ दिखाई देता हूँ, डोंट वरी, ठीक है। इसके बाद तुमसे पूछ लेगा ग्यारह बारह तेरह, ग्यारह बारह चौदह लेसन से एक अंक वाले क्वेश्चन सात पूछेगा, तीन अंक वाले तीन, चार अंक वाले तीन पूछेगा। अब ये क्या हो सकता है, ये सब क्वेश्चन मिला के हो सकते हैं, सही जोड़ी, सही विकल्प, सत्य असत्य, ये सब क्वेश्चन, रिक्त स्थान, ईच एंड एवरीथिंग, सब कुछ मिला के हो सकते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं कि वो एमसीक्यूज टाइप हो, ये अब ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। फिर इसके बाद आओ तो केमिस्ट्री में हिंदी इंग्लिश सब देख लें। ठोस, ये चैप्टर वन, ठोस अवस्था, ठोस प्रावस्था, विलयन, वैद्युत रसायन, रासायनिक बल, गतिकी, पृष्ठ रसायन, इसमें से सब में से उसी सेम चीज एग्जैक्टली फिजिक्स की जैसे पूछ रहा है। इसमें क्या कर दिया है कि एक अंक वाले सात क्वेश्चन है, तीन अंक वाले तीन क्वेश्चन, चार अंक वाले दो क्वेश्चन। चौबीस नंबर का क्वेश्चन है ये पेपर, इसमें से पूछेगा इतने पांच लेसन से। फिर छः सात आठ नौ में से ये पी ब्लॉक के तत्व, डी एवं एफ ब्लॉक के तत्व, ये सब मिला के अठारह अंक के क्वेश्चन पूछेगा। फिर दस ग्यारह बारह तेरह चौदह को मिला के अट्ठाईस अंक के क्वेश्चन पूछेगा। तुम पीडीएफ तुमको मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ो तो विषय संबंधित ये पूरा सब कुछ पढ़ लेना। जीव विज्ञान बायोलॉजी का ऐसा ही है, तुम्हें sample paper भी मैं डाल दिया हूँ इन सबका, ठीक है, तो मिला सकते हो, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं डायरेक्ट sample paper पे आता हूँ, क्योंकि आप उम्मीद करता हूँ कि आप पीडीएफ समझ गए होंगे। तो चलिए अपन देख लेते हैं sample paper भी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले गाइस मैं हिंदी विशिष्ट का आपको दिखाता हूँ sample paper सेट वन दो हज़ार इक्कीस। इसमें से ये पूरा चीज़ जो कि आपके blue print में ही पहले ही दिखा दिया था, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे बताने की जरूरत नहीं है। और बताने की क्या जरूरत है, एक अंक वाले थर्टी क्वेश्चन पूछेगा तो गिनते जाओ पहले, ठीक है। फिर तीन अंक वाले कितने क्वेश्चन पूछेगा, थर्टी प्रतिशत क्वेश्चन पूछेगा तीन अंक वाले, ठीक है। और चार अंक वाले चालीस प्रतिशत क्वेश्चन। तो इसमें पूरा का पूरा सब कुछ दिया हुआ। देखो पहले ये पांच क्वेश्चन हो गए, ठीक है। इसमें कितना क्वेश्चन बोला है, तीस प्रतिशत, ठीक है, मतलब थर्टी क्वेश्चन। पांच ये हो गए, गिनते जाना, ठीक है, पांच है, छः है, सॉरी छः क्वेश्चन इसमें से हो गए, छः फिल इन द ब्लैंक्स में। हिंदी का sample paper देख लो, नहीं तो वहां भी देख लेना। छः ये हो गए, छः छः बारह, छः और ये क्या है, हाँ सही विकल्प, छः ये हो गए, ये हो गया छः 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 त्रिक अठारह, अठारह और छः ये हो गए, अठारह छः चौबीस और छः ये हो गए, एक वाक्य में उत्तर, ठीक है, हो गए थर्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो गई। उम्मीद आपसे, मतलब कहा जाए तो टेंशन खत्म हो गया, जो भी डाउट था क्लियर हो गया। छः छः क्वेश्चन है, नहीं समझ में आ रहा तो जाके sample paper का भी वीडियो देख सकते हो आप। इसके बाद तुम्हें क्या बोला कि थर्टी तीन प्रश्न तुमसे पूछेगा तो इसमें से किन्हीं तीन प्रश्नों को, अब इसमें क्वेश्चन कितने दिए हुए हैं, पांच क्वेश्चन, पांच में से तुम्हें तीन क्वेश्चन दिख रहे हैं, देखो तीन गुणे तीन दिया हुआ है, तीन में से तीन तीन नंबर के आएंगे, मतलब नौ नंबर के ये क्वेश्चन रहेंगे।
ठीक है। अब क्या तुम्हें क्वेश्चन ये अब यहाँ क्या डाउट है कि दो अंक वाले क्वेश्चन पूछेगा कि नहीं, तो मैंने पहले ही बता दिया कि तुम्हें वो क्वेश्चन थोड़ी सी बढ़ा देगा और वही चीजें तीन नंबर की कर देगा। अब तीन प्रश्न इसमें उसी प्रकार से पूछ रहा है, तीन प्रश्न पूछ और पूछ रहा है, पांच में से तीन, ठीक है। तो अथवा नहीं है लेकिन उसमें से ऑप्शन दे रहा है, क्वेश्चन अधिक दे रहा है तो उसमें से आपके पास ऑप्शन है। इसके बाद चार प्रश्न इसमें से देखने हैं, चार प्रश्न तीन, तीन नंबर के, चार प्रश्नों को उत्तर लिखना है, तीन तीन नंबर के, ठीक है। इसके बाद ये देख सकते हो छह में से चार करने हैं। इसके बाद तुम्हें तीन प्रश्न इस यहां भी करने हैं, ठीक है, ये चीज देख लेना है, ये सब कुछ मिला के। और फिर इसके बाद तुम्हें चार चार नंबर वाले क्वेश्चन करने हैं, तीन क्वेश्चन करने हैं, ये चीजें दिखी है, ठीक है। चार चार, ये भी दो, मतलब दो उसमें लिखा हुआ दो क्वेश्चन बना के दिया है, ठीक है। तो अब अब मैं physics का भी दिखा दिखाता हूँ, ठीक है, physics का भी, हिंदी का देख लिया, physics का भी। अब देखो physics का भी देख लो, सेट वन sample paper भौतिक शास्त्र कक्षा बारहवीं, इसमें भी थर्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसी प्रकार से, तो पाँच ये हो गए, चार चार पाँच चार नौ, चार ही ना है, हाँ नौ और नौ चार तेरह, तेरह पाँच अठारह, दो अठारह दो बीस, ठीक है, और बीस, एक सेकंड, हाँ बीस और दो बाईस, मतलब इन्हीं में से मिला करके कुल मिला करके ये देखो थोड़ी मतलब वो हो गया है, आ, क्या बोलते हैं हम, क्रम बिगड़ गया है ना, अठारह, अठारह के बाद ये देख लो अठारह चार बाईस, बाईस के बाद ये चार छब्बीस, छब्बीस, और इसी प्रकार के सब प्रकार इसी प्रकार करके सभी क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो टेंशन मत लो, आप blue print से तैयारी करो, जो पिछले साल के क्वेश्चन पेपर है उन्हीं में से तैयारी करो, जो मैंने बताया आपको स्टडी मटेरियल उसमें से तैयारी करो, जो मैं पिछले वर्ष के क्वेश्चन पेपर दे रहा हूँ उसमें से तैयारी करो, जो मैं आपको बता रहा हूँ कि आप वो परीक्षा अध्ययन परीक्षा बोध जो भी आपके पास स्टडी मटेरियल उससे तैयारी करो, ठीक है। तो sample paper के लिए आप इतने ज़्यादा क्या बोलें दुखी मत हो, सैड मत हो कि नहीं मुझे मिला मुझे sample paper, कंफ्यूज मत हो, ठीक है। आप अपने जो भी स्टडी मटेरियल उससे तैयारी करो और टेंशन मत लो, ठीक है। और जिस प्रकार से जितने भी sample paper आते हैं हम आपको sample paper, सभी sample paper पीडीएफ के साथ साथ solution के साथ प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। सो I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए जो भी क्वेश्चन है, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ठीक है। So thank you for watching the video. जय हिंद, जय भारत।